नमस्कार दोस्तों, welcome to CAtoday। और आज हम पढ़ेंगे 13 और 14 जून के Current Affairs. इसमें मैंने सारे इंपॉर्टेंट वंस कवर कर लिए हैं और इस लेक्चर की pdf आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके डायरेक्टली ले सकते हैं। ओके, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। और आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को भी दबा लेना, ताकि जब भी मैं कोई भी नया वीडियो डालूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन डायरेक्टली मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है, हम, हम इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे कब सेलिब्रेट करते हैं? आंसर है 13 जून और इसका जो थीम है वो है made to shine. Okay, albinism क्या है? एल्बिनिज्म एक इनहेरिटेड जेनेटिक कंडीशन है that reduces the amount of melanin pigment in the skin, hair and eyes. ठीक है, ये एक इनहेरिटेड जेनेटिक कंडीशन है जो स्किन के अंदर, हेयर और आइज़ के अंदर एक मेलानिन पिगमेंट होता है उसको रिड्यूस कर देता है। Okay, next, what is the amount that was allocated by central government to Jharkhand for the implementation of Jal Jeevan Mission? Answer है 572 करोड़। तो 572 करोड़, um, एलोकेट किए गए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा झारखंड को for the implementation of Jal Jeevan Mission. Okay, next है phase 2 and phase 3 of which scheme to fill Saurashtra 115 dams in Gujarat with which river water? कहते कि फेज 2 और फेज 3 किस स्कीम की, मतलब जिससे जो गुजरात के जो डैम्स हैं उनको किस रिवर वाटर से फिल किया जाएगा, कौन सी स्कीम है, कौन सी स्कीम का फेज़ 2 एंड फेज़ 3 है ये जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो आंसर है नर्मदा रिवर, तो नर्मदा है और स्कीम कौन सी है? Soni scheme, the Saurashtra Narmada Avtaran irrigation इसका फुल फॉर्म है। अब सोनी योजना है क्या? It is a multipurpose project designed to provide irrigation and drinking water in the Saurashtra regions. ये एक मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट है जो कि डिज़ाइन ही इसलिए किया गया है टू प्रोवाइड इरिगेशन और drinking water in the Saurashtra region. Water from river Narmada is use to fill the dam reservoirs. जो आपके रिवर नर्मदा है उसका ही पानी हम डैम रिजर्वियर्स को फिल करने में यूज़ कर रहे हैं और ये गुजरात में है और गुजरात का जो एक फेमस नेशनल पार्क है उसका नाम है Gir national park. Okay, next, which state environment ministry has renamed as environment and climate change ministry? कौन से स्टेट की एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री को वापस से रीनेम कर दिया गया है और उसका रख दिया गया है नाम environment and climate change ministry? तो आंसर है महाराष्ट्र। और ये कब किया गया इसको? इसको वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे वाले दिन किया गया, that is June 5। और महाराष्ट्र के सीएम जो है उनका नाम है Uddhav Bal Thackeray. Okay, next, world day against child labour कब मनाया जाता है? आंसर है 12 जून। और इसका जो थीम है वो है Covid nineteen protect children from, from child labour now more than ever. Okay, और जो almost 1 in 10 of all children world wide are in child labour. Okay, कि 10 में से मतलब ऑलमोस्ट एक बच्चा ऑल ओवर वर्ल्ड में child labour as a child labour काम करता है, है ना। तो ये बड़ी गलत बात है।
नेक्स्ट है, तो इस, इसके रिगार्डिंग अवेयरनेस फैलाने के लिए हम इस दिन को मनाते हैं। Okay, next, migrants to receive Covid care via Ayushman Bharat scheme, who is the CEO of Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya scheme? Okay, answer है इंदु भूषण। कहते हैं कि जो आपकी ये स्कीम है ना, आयुष्मान भारत पीएम जन आरोग्य स्कीम, इसके अंडर ना ये जो कोविड केयर है वो भी प्रोवाइड किया जाएगा। और जैसे इस स्कीम के अंडर क्या प्रोवाइड किया जाता है, हेल्थ कवर प्रोवाइड करते हैं 5 लाख का पर फैमिली एक साल के लिए। ओके, और for migrant workers facing unemployment, जो माइग्रेंट वर्कर्स जो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में माइग्रेट कर रहे हैं, जो अनएम्प्लॉयमेंट फेस कर रहे हैं, उन्हीं के लिए ये स्कीम ऐसे कोविड केयर इसमें, अ, डाला गया है। Okay, national health authority is the nodal agency for implementing, implementing A B P M J A Y. Okay, और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी इसकी नोडल एजेंसी है जो इसको इम्प्लीमेंट कर रही है। इसके सीईओ कौन है? डॉक्टर इंदु भूषण, दोनों की ही, ठीक है, A B P M J Y and N H A के दोनों के इंदु भूषण ही सीईओ हैं। Okay, Central Board of Indirect Taxes and Customs has launched Turant Customs at Bengaluru and Chennai recently. ठीक है, सीबीआईसी ने तुरंत कस्टम्स बेंगलुरु और चेन्नई में लॉन्च किया है। इसके चेयरमैन कौन है? आंसर है M Ajit Kumar. Okay, for faster clearance of imported goods and the ease of doing business, ताकि जो हम बाहर से गुड्स इंपोर्ट करते हैं उसकी फास्टर क्लियरेंस हो सके और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ सके। Okay, next, e Paisa company has partnered with to partnered with to provide to which partnered with which company to provide MPOS solution to SME and other businesses. SME means small and medium enterprises. E Paisa company ने कौन सी कंपनी के साथ पार्टनरशिप की है to provide MPOS solution, point of sale solution to SME and other businesses? Answer है फर्स्ट अलायंस बैंक, जो कि ज़ैम्बिया में है, ठीक है, ज़ैम्बिया अफ्रीका में है। Okay, next, Adani Green Energy Limited has won the world largest solar contract worth dash Solar Energy Corporation of India recently. Adani Green Energy Limited ने वर्ल्ड लार्जेस्ट सोलर कॉन्ट्रैक्ट को अपने मतलब जीत लिया है। कितने का था वो कॉन्ट्रैक्ट? आंसर है सिक्स बिलियन डॉलर। और किसके साथ उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया है? Solar energy corporation of India, S E C I, ठीक है, सिक्स बिलियन डॉलर का ये प्रोजेक्ट था जो कि अदानी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने जीत लिया है। Okay, Sonu Sood became the brand ambassador of which company? Sonu Sood जो काफ़ी लोगों की हेल्प कर रहे हैं, जिन उनको घर पहुंचाने में, है ना, जो एक स्टेट में फंसे हुए हैं दूसरे स्टेट्स में जाना चाहते हैं अपने घर, तो सोनू सूद ने काफ़ी हेल्प की है। तो उनको अभी अभी ब्रांड एम्बेसडर बनाया है कौन सी कंपनी का? गार्गो इंटरनेशनल। गार्गो इंटरनेशनल एक दिल्ली बेस्ड लुब्रिकेंट कंपनी है अंडर द आरजी ग्रुप, और उन्होंने काफ़ी प्रेज किया है सोनू सूद के, अ, वर्क को जो उन्होंने माइग्रेंट्स को हेल्प किया। Okay, next, QS world university rankings अभी आई हैं 2021 के लिए, ठीक है, तो उसमें कौन कौन फर्स्ट पे लास्ट पे कौन कौन रहा है, चलिए देखते हैं। Three educational institutes from India feature in the top 200 list. First है आईआईटी बॉम्बे, नेक्स्ट है Indian Institute of Science Bengaluru में है ये, और थर्ड है आईआईटी दिल्ली। ओके, और जो ये है इंडियन इंस्टीट्यूट्स जो इस लिस्ट में आए हैं, और जो टॉप किया जिन्होंने वो है MIT of US, Stanford University of US, Harvard University of US. ठीक है, अभी लास्ट वाली वीडियो में, इससे लास्ट वीडियो में एनडीआरएफ ने भी एक लिस्ट निकाली थी, नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग फ्रेमवर्क। ठीक है, उसके अंदर IIT Madras, IS, IISc Bangalore और आईआईटी दिल्ली ने टॉप किया था। तो आपको अगर डिटेल में इसके बारे में देखना है तो आप लास्ट वीडियो को प्लीज़ चेकआउट कर लेना। Okay, next, government constitutes empowered group of secretaries to facilitate investment in country. Government ने एक ग्रुप बनाया है that is empowered group of secretaries to facilitate investment in country, ताकि इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा दिया जा सके कंट्री में। तो उसके हेड कौन है? उसके हेड है कैबिनेट सेक्रेटरी ऑफ इंडिया। कौन है वो? राजीव गाबा। ठीक है, ये जो ग्रुप है, this group will assist investment in key sectors of the economy by identifying potential investor. ये पोटेंशियल इन्वेस्टर्स को ढूंढ ढूंढ के ना इन्वेस्टमेंट को, ताकि मतलब जो मेन मेन सेक्टर्स हैं, ठीक है, इकोनॉमी के, उसमें इन्वेस्टमेंट ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाई जा सके, उनको फाइंड करेगा ये ग्रुप। ओके, आइडेंटिफाई करेगा। Next, Andhra Pradesh government has launched which scheme to provide financial assistance to tailors, barbers and dhobis under 60 years of age? Andhra Pradesh ने कौन सी स्कीम लॉन्च करी है ताकि फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कर सके किसको? टेलर्स, बार्बर्स एंड धोबीज को जो 60 साल के अंडर है। ओके, आंसर है जगन छेडडू। ठीक है, इस स्कीम के अंदर दस हज़ार रुपये दिए जाएँगे पर पर्सन और ये फॉर 2.47 लाख वर्कर्स को ये स्कीम प्रोवाइड करी जाएगी और मतलब ये दस हज़ार रुपये उनको प्रोवाइड किए जाएँगे। आंध्र प्रदेश के जो सीएम है वो जगनमोहन रेड्डी हैं। आंध्र प्रदेश के गवर्नर जो है वो विश्वभूषण हरिचंद्रन हैं। ओके, नेक्स्ट, ये कुछ लोग जो इस बार एक्सपायर हो गए हैं वो उनके नाम देखो और वो किस किस प्रोफेशन में थे वो देखो। टॉनी डून जो एक फुटबॉलर थे वो अभी भी एक्सपायर कर गए हैं और एक रिटायर है इनमें से। फॉर्मर ओलंपिक मेडलिस्ट हैं अलेक्जेंडर जीवोजेडिक जो यूक्रेन से हैं, वो बॉक्सर थे, उन्होंने अभी अभी रिटायरमेंट लिया है। ठीक है, उनको, उनको he is also called the nail, उनको द नेल भी बोला जाता था। ओके, कर्ट बिल्टेक्स थॉमस जो एक जिमनास्ट, जो जिम्नास्टिक्स में थे वो भी एक्सपायर कर गए हैं। पेर निकुरुनजीजा जो प्रेसिडेंट रहे हैं रिपब्लिक ऑफ बुरुंडी के, वो भी एक्सपायर कर गए हैं। प्रीतम सिंह जो मैनेजमेंट ट्रेनर थे वो भी एक्सपायर कर गए हैं। तो इनके आपको नेम्स याद होने चाहिए। ओके, और इनका क्या प्रोफेशन है, क्या करते थे वो याद होना चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट।
Next, UP government successful install which machines in all 75 districts. UP government, government ने अभी अभी कौन सी मशीन्स को इंस्टॉल किया है 75 डिस्ट्रिक्ट्स में, सभी के सभी, ठीक है। आंसर है ट्रू नाट। ट्रू नाट जो मशीन्स है वो हर डिस्ट्रिक्ट में इंस्टॉल की जाएँगी स्टेट के, ताकि ये जो कोविड टेस्ट हो रहे हैं ना, कोविड नाइन्टीन के लिए जो टेस्ट हो रहे हैं उनके लिए अर्ली रिजल्ट्स मिल, अर्ली रिजल्ट मिल सके हमको। और जो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, उनका ये टारगेट है कि हर महीने, अम, इस मंथ में हर दिन आपको 20,000 टेस्ट करने हैं। ओके, तो ये वाली मशीन्स वहाँ पे इंस्टॉल की गई हैं। नेक्स्ट है Indian musician Shobha Shekhar receives the medal of dash. जो इंडियन म्यूजिशियन हैं शोभा शेखर, उनको कौन सा मेडल मिला है? Medal of the order of Australia. ठीक है, ये एक लेक्चरर है यूनिवर्सिटी ऑफ मेलबर्न में। इन्होंने एक और म्यूजिक ऑर्गेनाइजेशन की ये फाउंडर हैं, उसका नाम कलाकृति है, ऑस्ट्रेलिया में ही। ऑस्ट्रेलिया के जो पीएम है वो स्कॉट मॉरिसन है, करेंसी डॉलर है, कैपिटल कैनबरा है। ये इंपॉर्टेंट रहते हैं, याद रखने चाहिए, PM, president, currency and capital. Okay, next, IFFCO signs MOU with dash for collaborative research, testing and validation of different products. IFFCO ने एमओयू साइन किया है किसके साथ, ठीक है, ताकि टेस्टिंग और वैलिडेशन हो सके डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स का। आंसर है आईसीएआर। ठीक है, इनके फुल फॉर्म्स है और इनके हेडक्वार्टर्स हैं। ठीक है, IFFCO Indian farmers fertilisers cooperative जो न्यू दिल्ली में सिचुएटेड है। ICAR Indian council of agricultural research, ये भी न्यू दिल्ली में ही सिचुएटेड है। Okay, next, twenty six annual cost of living survey 2020 released by Mercer. Mercer ने अभी अभी twenty six annual cost of living survey 2020 release किया है। ठीक है, इसमें इन्होंने जो मोस्ट एक्सपेंसिव सिटीज़ हैं उनकी लिस्ट दी है। फर्स्ट है हांगकांग, नेक्स्ट है आशगाबट जो तुर्कमेन, तुर्कमेनिस्तान में है, थर्ड टोक्यो, जूरिच, सिंगापुर, और ये तो टॉप 5 हैं। ठीक है, और टॉप 6 सॉरी न्यूयॉर्क भी है। और उसके बाद जो मुंबई है हमारा वो सिक्सटीथ पोजीशन पे है और ग्लोबली, और एशिया में जो हमारा मुंबई है वो नाइनटीन्थ नंबर पे है as a most expensive city. Okay, next, what is the amount that was allocated by central government to Jharkhand for the implementation of Jal Jeevan Mission? Jal Jeevan Mission के लिए झारखंड को कितने पैसे एलोकेट किए गए हैं, सीधी सी बात है। आंसर है 572 करोड़। ठीक है, तो झारखंड का प्लान है कि वो 100% हाउस होल्ड कवरेज कर देगा 2023 से 24 तक। Okay, next, which state government implemented food forest project in tribal belts of the state recently? कहते हैं कौन सी गवर्नमेंट ने फूड फॉरेस्ट प्रोजेक्ट, अ, इम्प्लीमेंट किया है in tribal belts of the state? कौन सा है answer? Kerala. World environment day पर केरला ने फर्स्ट फूड फॉरेस्ट इम्प्लीमेंट किया है, is being prepared at tribal belts of Attappadi in Palakkad district, इस डिस्ट्रिक्ट में, पलाक्कड़ डिस्ट्रिक्ट में। नेक्स्ट है, which company has delivered the fifth and last ship in the series of fast patrol vessels named ICGS कना Kanaklata Barua to Indian Coast Guard? कौन सी कंपनी ने फिफ्थ एंड लास्ट शिप को डिलीवर किया है? फास्ट पेट्रोल जो वेसल्स हैं उनका नाम क्या है? Kanaklata Barua to Indian Coast Guard को। ठीक है, कौन सी कंपनी ने डिलीवर किया इंडियन कोस्ट गार्ड को? आंसर है Garden Reach Ship Builders and Engineers, जो कि कोलकाता बेस्ड है। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Garden Reach Ship Builders and Engineers G R S E which is situated in Kolkata. और ये हंड्रेड एंड फिफ्थ वेसल था जो जी आर एस सी ने डिलीवर किया है इंडियन कोस्ट गार्ड को। Okay, next, who chairs the committee which was constituted by Ministry of Home Affairs for the welfare of freedom fighters? इस कमेटी के चेयरमैन कौन हैं जो इस कमेटी को बनाया किसने है? मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। किसके लिए बनाया है? For the welfare of the freedom fighters. Answer है Kishan Reddy. Next, which ITI has signed MOU with National Fertilizers Limited NFL to train youths in 12 trades under dual system of training scheme? कौन सी आईटीआई, कौन सी आईटीआई ने एमओयू साइन किया किसके साथ? नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड के साथ, ताकि वो यूथ्स को ट्रेन कर सक, कर सकें इन 12 ट्रेड्स में under dual system of training scheme. Answer है आईटीआई नांगल, जो कि पंजाब में स्थित है। और इससे क्या होगा कि स्किल इंडिया जो इनिशिएटिव है ना गवर्नमेंट का, उसको भी बूस्ट मिलेगा। Okay, next, which agency has collaborated with TCS to provide its training partners across to the TCS iON digital classroom? ठीक है, कौन सी कंपनी ने टीसीएस के साथ कोलैबोरेट किया है? आंसर है National Skill Development Corporation, so as to enable online vocational skills training for millions of students across the country. बहुत सारे वोकेशनल स्किल्स को इनेबल किया जा सके, ट्रेनिंग दी जा सके बहुत सारे स्टूडेंट्स को अक्रॉस द कंट्री, उसके लिए टीसीएस ने N, N S C, N S D C के साथ कोलैबोरेट किया है, that is National Skill Development Corporation. Okay, name the company which has partner, partnered with Mastercard to launch cardless ATM powered by Mastercard based on the standards of EMV. EMV का मतलब क्या है? यूरोपे, मास्टर कार्ड एंड वीज़ा। ओके, कौन सी कंपनी ने पार्टनर किया है मास्टर कार्ड के साथ, किस लिए पार्टनरशिप की है? उन्होंने ये लॉन्च किया है cardless ATM powered by Mastercard, ताकि ना हम कार्ड्स वगैरह को, जो एटीएम कार्ड्स हैं उनको टच ना कर सकें, क्योंकि अभी बड़े वो कोविड नाइन्टीन की वजह से प्रॉब्लम हो रखी है ना। तो इस कंपनी ने मास्टर कार्ड के साथ मिलके cardless ATM powered by Mastercard launch किया है। आंसर है इम्पेज, इम्पेज पेमेंट सिस्टम्स। ओके, नेक्स्ट, ओ ठीक है, okay, that's it for the day guys. I hope you like it. Please like, share and subscribe this channel. Thank you so much. Jai Hind.